ए हेलो गाइस व्हाट्सअप नमस्ते। तो आज की इस वीडियो पे काफ़ी कमाल के WhatsApp के कुछ अमेजिंग फैक्ट यानी कि टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। ऑलमोस्ट सभी WhatsApp यूज़ करते हैं, लेकिन ऑलमोस्ट 90% लोगों को इन टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में पता नहीं होगा, जो आज के इस वीडियो में मैं आपको प्रॉपर तरीके से डिस्कस करके बताने वाला हूं। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट हो चुके हो तो प्लीज़ गाइस इस वीडियो को लाइक करके चैनल को भी Subscribe कर दो, ताकि मेरी इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट आप सबसे पहले देख सको। चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Fact number one, well guys आप नॉर्मल WhatsApp पे किसी को भी चैट्स या फिर फोटोज वीडियो कुछ भी सेंड करते हो या फिर आपको कोई मैसेज चैट्स वगैरह कुछ भी करता है तो उस चैट्स को आप एज ए रिएक्शन दे सकते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप देख सकते हो हाई ब्रो, ओके। तो मैं इसके ऊपर टू सेकंड्स के लिए प्रेस करूंगा। जैसे मैं टू सेकंड्स के लिए प्रेस करता हूं तो यहाँ पर आप नीचे देख सकते हो यहाँ पर इमोजी रिएक्शन आ चुके हैं। वेल आप किसी भी इमोजी के ऊपर क्लिक करके इस मैसेज का या फिर इस चैट्स का रिएक्शन दे सकते हो। मैं यहाँ पर हार्ट के ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा हार्ट रिएक्शन हो चुका है। यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हो गाइस, आप किसी भी चैट्स फोटो प्रोफाइल के ऊपर आप अपना इमोजी रिएक्शन दे सकते हो। ये फीचर्स आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। चलिए गाइस हम नेक्स्ट अपडेट की बात कर लेते हैं। Update number two, well guys होता यह है कि अगर आप WhatsApp पे कोई भी स्टेटस वगैरह रखते हो या फिर आप अपना फ़ोटो कोई भी आपको WhatsApp पे चैट्स मैसेजेस फ़ोटो सेंड करता है, ये आपको पता है कि अगर आप WhatsApp में किसी का भी स्टेटस या फिर फ़ोटो चैट्स देखते हो तो आगे वाले पर्सन को पता चल जाएगा कि आपने उस, आपने उसका स्टेटस देख लिया है या फिर आपने उसका मैसेज रीड कर लिया है। क्या आप ऐसा कर सकते हो कि आप किसी का भी स्टेटस या फिर मैसेज चैट्स देखो, I think आगे वाले पर्सन को पता भी ना चले। वेल, आप ये भी कर सकते हो। सिंपली आपको सबसे पहले थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको अकाउंट्स के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको प्राइवेसी के ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे आप प्राइवेसी के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको सबसे नीचे यहाँ पे रीड रिसिप्ट का एक ऑप्शन मिल जाएगा। बाय डिफ़ॉल्ट ये सबका ऑन होगा। अगर आप इसे ऑफ यानी कि डिसेबल करोगे, आपसे अगर आप WhatsApp पे किसी का भी स्टेटस चैट्स फोटो किसी का भी आप रीड यानी कि ले देख लेते हो तो आगे वाले पर्सन को पता नहीं चलेगा कि आपने उसका स्टेटस या फिर फोटो चार्ट पढ़ लिया है। ये फीचर्स आपको कैसा लगा वेल मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। Update number three, well guys होता यह है कि अगर आप WhatsApp में कोई भी कितना भी quality H D ultra four K video क्यों ना डाउनलोड करो, बट अगर आप WhatsApp में स्टेटस रखने के बाद उसकी जो क्वालिटी है काफ़ी हद तक बेकार हो जाती है। अगर आप फ़ोटो भी किसी को सेंड करते हो, जो आपने फ़ोटो या फिर पिक्चर्स क्लिक किया है, चाहे वो डीएसएलआर से हो सकता है या फिर फ़ोन से हो सकता है, कितने भी आपका क्लैरिटी का फ़ोटो क्यों ना हो, बट अगर आप आगे वाले पर्सन को फ़ोटो शेयर करते हो, वहाँ पर आपका फ़ोटो का क्वालिटी का वीडियो का क्वालिटी है काफ़ी हद तक बेकार हो जाएगा। क्या आप ये भी कर सकते हो? सिंपल गाइस, अगर आप एक सेटिंग्स एनेबल करने के बाद आप कितना भी full H D four K photo क्यों ना डाउनलोड यानी कि स्टेटस या फिर सेंड करो, जो क्वालिटी का फ़ोटो है आगे वाले पर्सन के पास उसी क्वालिटी का फ़ोटो स्टेटस जाएगा। वेल, आप ये कैसे कर सकते हो? सिंपली आपको यहाँ पर थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको सेटिंग्स के ऊपर, यहाँ पर आपको चौथे नंबर पर मिल जाएगा स्टोरेज एंड डाटा। यहाँ पर आप स्टोरेज एंड डाटा के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप स्टोरेज डाटा के ऊपर क्लिक करोगे ये बाय डिफॉल्ट आपका ऑटो में होगा। तो यहाँ पर आपको बेस्ट क्वालिटी के ऊपर सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये बाय डिफॉल्ट आपका ऑटो में होगा। यहाँ पर आपको बेस्ट क्वालिटी के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आपको ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर ओके के ऊपर क्लिक करोगे, आपसे अगर आप WhatsApp में स्टेटस या फिर फोटो सेंड करते हो, जो क्वालिटी का फोटो है आगे वाले पर्सन के पास उसी क्वालिटी का फोटो जाएगा। आपने यूट्यूब से कोई भी स्टेटस वगैरह डाउनलोड किया हो, चाहे हो सकता है H D, ultra H D, four K भी हो सकता है, आपका जो क्वालिटी का वीडियो है स्टेटस में भी वही क्वालिटी का वीडियो सेट हो जाएगा। ये फीचर्स आपको कैसा लगा वेल मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। फैक्ट नंबर फोर, सभी WhatsApp यूज करते हैं लेकिन इस सीक्रेट सेटिंग्स के बारे में आपको किसी को पता नहीं होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आप अपने WhatsApp अकाउंट को सेफ एंड सिक्योर रखना चाहते हो तो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट सेटिंग बताने वाला हूं। सबसे पहले गाइस यहाँ पर आप थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करेंगे। ओके, आपको सबसे पहले थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको अकाउंट्स के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको तीसरे नंबर पर मिल जाएगा टू स्टेप वेरिफिकेशंस। गाइस आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे नीचे आपको एनेबल का ऑप्शन आ जाएगा। तो सिंपली गाइस यहाँ पर आपको एनेबल के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप एनेबल के ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पर आप कोई भी एक पिन सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर मैं one two three four five six, okay guys मैं आपको फिर से वही पिन आपको एंटर करना है। तो यहाँ पर मैं one two three four five six करने के बाद अगर आप चाहो तो आप अपने ईमेल यहाँ पर आप अगर आप चाहो तो आप अपने ईमेल आईडी यहाँ पर डाल भी सकते हो या फिर इसे स्किप भी कर सकते हो। तो फिलहाल मैं इसे स्किप करने वाला हूँ। स्किप करने के बाद यहाँ पर आप टर्म्स कंडीशन पढ़ सकते हो, चाहो तो यहाँ पर ओके के ऊपर भी क्लिक कर सकते हो। जैसे आप ओके के ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको डन का एक ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो is enable, two step verification is enable. Next यहाँ पर आपको डन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप डन के ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको सबसे पहले WhatsApp को मिनिमाइज़ करना है। मिनिमाइज़ करने के बाद फिर से यहाँ पर आपको WhatsApp ओपन करना है। जैसे आप WhatsApp ओपन करोगे लाइक आपने जो अभी पासवर्ड एंटर किया था फिर से यहाँ पर आपको वही पासवर्ड डालना है। फॉर एग्जाम्पल one two three four five six, यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा WhatsApp यहाँ पे एनेबल हो चुका है। गाइस अगर आपका WhatsApp कोई भी हैक करने की कोशिश करता है तो वेल आपको सबसे पहले एक ओटीपी आ जाएगा। ओके तो गाइस नेक्स्ट अपडेट की बात कर लेते हैं। हम नेक्स्ट अपडेट की बात कर लेते हैं।
तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो मैं जैसे यहाँ पे पिन मेरा डाल दिया, यहाँ पे मेरा WhatsApp ओपन हो चुका है। इसमें इस इस टू स्टेप की मदद से अगर आप अपने WhatsApp को सेफ एंड सिक्योर रख सकते हो काफ़ी हद तक। इस टू इस टू इस टू इस टू स्टेप्स वेरिफिकेशन से आप अपने अकाउंट को सेफ एंड सिक्योर रख सकते हो। बाय चांस अगर आपका WhatsApp कोई भी हैक करने की कोशिश करता है, वेल, सबसे पहले आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगा कि भाई आपका पर्सन यहाँ पर कुछ लाख यानी कि हैक करने की कोशिश कर रहा है या फिर लॉगिन करने की कोशिश कर रहा है। ओके गाइस, ये आपको फीचर्स कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। हम नेक्स्ट ट्रिक की बात कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल गाइस, अगर आप अपना profile photo, status, last seen profile, DP कुछ भी, अगर आप किसी भी एक पर्टिकुलर पर्सन से आप अपना फ़ोटो हाइड या फिर लास्ट सीन स्टेटस हाइड करना चाहते हो तो सिंपल आप ये भी कर सकते हो। सिंपल आपको सबसे पहले थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करोगे, नेक्स्ट यहाँ पर आपको सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करना है, नेक्स्ट यहाँ पर आपको अकाउंट्स के ऊपर क्लिक करना है, नेक्स्ट यहाँ पर आपको प्राइवेसी के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपके सामने last seen profile photo about status. अगर आप चाहो तो किसी भी एक पर्टिकुलर पर्सन से आप अपना photo, status, profile, about status hide कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर प्रोफाइल फ़ोटो किसी भी एक पर्सन से, जैसे कि मैं यहाँ पर प्रोफाइल फ़ोटो के ऊपर क्लिक करता हूँ, जैसे मैं प्रोफाइल फ़ोटो के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपके पास everyone, my contact, my contact except nobody, बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। सबसे पहले गाइस यहाँ पर आप किसी भी एक पर्सन से आप अपना प्रोफाइल फ़ोटो हाइड करना चाहते हो या उस बंदे को आपका फ़ोटो लास्ट सीन नहीं दिखाना चाहते हो तो सिंपल माय कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आप देख सकते हो आप किसी भी एक पर्टिकुलर पर्सन को आप अगर टिक लगाओगे वहाँ पर आप अपना फ़ोटो उसको नहीं दिखाई देगा। ओके गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं अनिल फ्रेंड के ऊपर टिक लगाता हूँ। जैसे यहाँ पर मैं टिक लगा के ओके करता हूँ, ओके करने के बाद गाइस मेरा यहाँ पे प्रोफाइल फोटो उस एक पर्सन को नहीं दिखाई देगा, बाकी सबको मेरा प्रोफाइल फोटो दिखाई देगा।
गाइस।
लास्ट सीन भी सेम उसी तरह आप कर सकते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं माय कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर फिर से यहाँ पर मैं किसी भी एक बंदे के ऊपर क्लिक करूँगा। जैसे कि यहाँ पर आप जीके देख सकते हो, मैं जीके के ऊपर टिक लगा के यहाँ पर मैं ओके कर दूंगा। ओके करने के बाद बाकी सबको मेरा लास्ट सीन दिखाई देगा, बट यहाँ पे जीके को मेरा लास्ट सीन नहीं दिखाई देगा। ये फीचर्स आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। यूट्यूब चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट हो चुके हो तो प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो ताकि मेरी इसी तरह के लेटेस्ट वीडियो आप सबसे पहले देख सको। चलेगा गाइस, हम नेक्स्ट वीडियो पे मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ। तब तक have a nice day, bye bye, take care.